Paneer butter masala. ऑलरेडी इस पे एक रेसिपी शेयर कर चुका हूँ चैनल पे, फिर भी आप लोगों का रिक्वेस्ट है तो चलिए शुरू करते हैं। ये सारे इंग्रेडिएंट्स की जरूरत पड़ेगी। तीन टमाटर, एक प्याज, थोड़ा सा लहसुन, अदरक, ग्रीन चिल्ली, थोड़ा सा धनिया के स्टेम्स, थोड़ा काजू, बेली, थोड़ा सा सिनामन, दो चार लौंग एंड इलायची। प्याज और टमाटर को रफली काट लें। अदरक लहसुन को हमने पहले से थेंच के रखा। साथ ही साथ प्याज एंड टमाटर को फाइन चॉप करके रख दीजिए। अब एक पैन लेंगे, उसमें डालेंगे दो टेबल स्पून के करीबन तेल। तेल जैसे ही थोड़ा गर्म हो जाए उसमें डाल देंगे खड़े मसाले। खड़े मसाले हल्का सा फ्लेवर रिलीज कर दे तेल में। उसके बाद स्लाइस किया हुआ प्याज ऐड कर लें। साथ ही साथ जो पाउंडेड किया हुआ जिंजर एंड गार्लिक था वो भी डाल दें। धीमी आंच पर प्याज को ट्रांसलूट होने तक कुक कर लेंगे। ध्यान रहे प्याज को भूनना नहीं है, गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, जस्ट स्वेटिंग। अब ये जो प्रोसेस है ये टोटली ऑप्शनल है। आप सारे इंग्रेडिएंट्स को एक ही साथ मिला के बर्तन में डाल के थोड़ा पानी डाल के बॉईल भी कर सकते हैं, जैसा अक्सर होटल एंड रेस्टोरेंट में मखनी ग्रेवी बनाई जाती है। कटे हुए टमाटर, धनिया के स्टेम्स एंड हरी चिल्ली भी डाल दें। धनिया के स्टेम्स जरूर डालिएगा, उससे एक बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है ग्रेवी के अंदर। वैसे रिसेंटली Butter chicken के वीडियो अपलोड किया था तो उसमें भी मखनी ग्रेवी के बारे में बताया हुआ है मैंने ऑलरेडी, है ना। आधा tablespoon Kashmiri red chilli powder, थोड़ा स्वाद अनुसार नमक, चाहिए तो पिंच ऑफ टर्मरिक पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ऑप्शनल है बट उससे एक अच्छा कलर खिल के आता है। That's it. Mix कर लें। इस स्टेज पे थोड़ा सा यहाँ पे गर्म पानी का इस्तेमाल करूँगा। उसके बाद इसको बॉईल करूँगा जब तक कि टमाटर अच्छे से गल ना जाए, you know. अब होटल और रेस्टोरेंट में हम क्या करते हैं, बल्ब में ग्रेवी बनती है, you know. एक बड़ी से हंडे में टमाटर डाल दिए जाते हैं, अक्खा लहसुन, गार्लिक, हरी चिल्ली, ऑप्शनल थोड़ा खड़े मसाले, काजू वगैरह डाल के थोड़ा सा पानी डाल के उसको बॉईल करने चढ़ाया जाता है जब तक कि टमाटर अच्छे से गल ना जाए। तो ऐसा प्रोसेस होता है, उसका ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया भी है। अगर अभी तक आपने वीडियो नहीं देखा तो प्लीज़ ज़रूर देखिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर लूँगा। अब जो ग्रेवी है यहाँ पे ऑलमोस्ट डन हो चुका है, टमाटर अच्छे से गल चुके हैं। इसमें जो भी थोड़ा बहुत खड़े मसाले हैं जितना पॉसिबल है उन्हें निकाल लीजिए। जो फ्लेवर हमें चाहिए थे वो मिल गए हैं। अब फालतू में इनको पीसना होता है तो थोड़ा एक बिटरनेस आ जाता है ग्रेवी के अंदर, जैसा कि मैं अक्सर कहता हूँ। अब मसाले को रख देते हैं ठंडा करने। जब तक ये मिक्सचर ठंडा होता है तब तक हम पनीर को काट लेते हैं। तकरीबन 200 ग्राम मलाई पनीर का इस्तेमाल कर रहा हूँ मैं। पनीर को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेते हैं। आप अपने पसंद के हिसाब से पनीर की कटिंग कर सकते हैं, जैसा भी आपको कंफर्टेबल लगे। फिलहाल मैं आप देख सकते हो छोटे-छोटे टुकड़ों में पनीर को काट रहा हूँ। सबसे इम्पोर्टेंट है पनीर को ना गर्म गुनगुने पानी में थोड़ी देर के लिए छोड़ दें नमक डाल के। इससे होता क्या है ना, पनीर सॉफ्ट भी हो जाता है और पनीर सीजन भी हो जाता है, नमकीन हो जाता है। जब ग्रेवी में ऐड करते हैं ना तो पनीर फीका फीका नहीं लगता है, ये इसका प्लस पॉइंट रहता है। अगर पनीर नमकीन है आपका, बाजार में नमकीन पनीर भी मिलता है ना, मलाई वाला अक्सर मिलता है, तो नमक डालने की जरूरत नहीं। अब ग्रेवी का मिक्सचर ठंडा हो चुका है, एक जार लिया, मिक्सचर को जार में डाल लीजिए। उसके बाद जो पैन में थोड़ा बहुत बचा हुआ मसाला रहता है ना, थोड़ा सा पानी डाल के उसे भी इस्तेमाल में ले लेंगे। मिक्सचर को अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए ताकि एक माहिम सा पेस्ट बन के तैयार हो जाए। You see, कुछ इस तरीके से। कितना बढ़िया कलर उभर के आया है ग्रेवी का। अब फटाफट से एक स्ट्रेनर लेंगे और ग्रेवी को इसमें छान लेंगे। अब थोड़ा मेहनत का काम तो है, बट रिजल्ट अच्छा चाहिए, डिश अच्छा चाहिए तो डेफिनेटली थोड़ा तो मेहनत बनता ही है। देखो जी, ग्रेवीज अगर आपने अच्छे से बनाना सीख लिया ना तो जो भी डिश आप बनाओगे तो डेफिनेटली उसका जो रिजल्ट है वो नेक्स्ट लेवल आने वाला है। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया स्मूथ टेक्सचर इसका आ चुका है। इसको रख लेते हैं साइड। झटपट से एक बटर मसाला बना लेते हैं। ओटे मसाला कह लीजिए, चॉप मसाला कह लीजिए, Onion tomato masala कह लीजिए, सब एक ही है। आज बन रहा है paneer butter masala, तो बटर मसाला कह लीजिए आज। बटर मेल्ट हो चुका है। अब बारीक कटा हुआ है दो ऑनियन जो थे वो डाल दें। अब इसको गोल्डन ब्राउन होने तक भूनते रहिएगा धीमी आंच पे, धीरे धीरे एकदम सुनहरा जब ये भुन जाएगा, एक बढ़िया सी जो खुशबू आ जाते हैं ना भुनाई की, वो आनी चाहिए। अब जैसा कि मैंने कहा, हार्ड वर्क तो चाहिए, पेशेंस भी ज़रूरी है, तभी आपका बढ़िया रिजल्ट आ पाएगा इसमें। तो प्याज देख सकते हैं भुन चुका अच्छे से। इस स्टेज पे हम इसमें ऐड कर लेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट। आधा टेबल स्पून के करीब जिंजर गार्लिक पेस्ट इनफ है। जिंजर गार्लिक पेस्ट को भी अच्छे से भून लेना है ताकि उसका जो रॉपन है वो निकल जाए, जो कच्चापन रहता है जिंजर गार्लिक का वो निकल जाना चाहिए। अब जिंजर गार्लिक पेस्ट भून चुका, अब ड्राई मसाले ऐड कर लेते हैं। चिल्ली पाउडर, धनिया पाउडर, थोड़ा सा किचन किंग। जी हाँ दोस्तों, अब होटलों रेस्टोरेंट में किचन किंग का इस्तेमाल हो ही जाता है। थोड़ी देर इसको भूने, ज़्यादा ना भूने, नहीं तो मसाला जल जाएगा। अब जो बारीक कटे हुए टमाटर थे ना वो ऐड कर लें। टमाटर डालने के बाद टमाटरों को भी अच्छे से भून लीजिए ताकि टमाटर भी अच्छे से गल जाएं, हल्का सा चंकीनेस रहे बट एकदम कच्चा ना रहे, इस चीज़ का ध्यान दें। Onion tomato masala का भी वीडियो मेरे चैनल पे अपलोडेड है, अगर अभी तक आपने नहीं देखा तो उसका भी जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर लूँगा। स्वाद अनुसार यहाँ पे जाएगा नमक। नमक ध्यानपूर्वक डालिएगा क्योंकि जब हम ग्रेवी बना रहे थे उस समय भी नमक डाला, यहाँ पे भी नमक डाला। अगर पहले ही ज़्यादा नमक डाल देंगे तो उसको बैलेंस करना बाद में मुश्किल हो जाएगा, इस चीज़ का ध्यान दीजिए। थोड़ा सा यहाँ पे गर्म पानी का इस्तेमाल किया है। आप देख सकते हैं टमाटर अच्छे से गल चुके हैं, थोड़ा सा चंकीनेस भी है। अब इस स्टेज में जो ग्रेवी हमने पीस के रखी हुई थी ना मखनी ग्रेवी, वो ऐड कर लेना है। रेस्टोरेंट के हिसाब से अगर ग्रेवी को बनाता तो पहले मैं ग्रेवी को तड़का लगाता। जी हाँ दोस्तों, ग्रेवी पीसने के बाद उसको तड़का लगाया जाता है। जिंजर गार्लिक पेस्ट, थोड़ा होल स्पाइस डाल के ग्रेवी को लंबे समय तक धीमी आंच पे पकाया जाता है, एक से दो घंटे। बट फिलहाल घर के हिसाब से मैं आपको ये रेसिपी बता रहा हूँ, शेयर कर रहा हूँ, तो नो प्रॉब्लम, डायरेक्ट ऐड करके यहाँ पे पाँच से छः मिनट बिना पानी डाले इसको अच्छे से पका लीजिए। पाँच से छः मिनट के बाद इसमें थोड़ा सा एक लेडल के करीबन पानी डाल दीजिए, फिर आठ से दस मिनट और पका लीजिए कवर करके। तो।
अब मिक्स करने के बाद इसको कवर कर लीजिए। अब पकने छोड़ दीजिए स्लो फ्लेम पे आठ से दस मिनट, जैसे कि मैं कह रहा था। तो ये छोटे छोटे स्टेप्स हैं, तभी जाके एक परफेक्ट डिश बन पाती है, अगर उसमें छोटी छोटी डिटेल्स मालूम पड़ती हैं। आठ से दस मिनट के बाद से कुछ इस तरह से ऑयल रिलीज़ कर रहे हैं ना, तो it means जो हमारी ग्रेवी है अच्छा सा सेट हो चुका है। आप इसका टेक्सचर देखिए, पहले का टेक्सचर देखिए, अभी का टेक्सचर कितना चेंज हो चुका है, एकदम एक लबाब सा आ गया है, इसमें एक सिल्कीनेस आ चुका है, you know, जुड़ चुका है। तो इस तरह से ये सेट हो चुका है। अब इस स्टेज में थोड़ा से मसाले और ऐड कर लेते हैं। मसालों में जैसे कि थोड़ा सा जीरा पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा कसूरी मेथी पाउडर डालूंगा, थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर डालूंगा। चाहिए तो आप थोड़ा सा इलायची पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, फिलहाल मैं स्किप कर। ये सारे मसाले डालने के बाद इसको मिक्स कर लेना है। अब जो ग्रेवी है ना ऑलमोस्ट डन हो चुकी है, बन चुके हैं, अब इसे पकाने की ज़रूरत नहीं, इसे आप साइड रख लेते हैं। अब जो पनीर था ना, अब पनीर को थोड़ा टॉस कर लेते हैं बटर के साथ। अब यहाँ पे नॉन स्टिक पैन का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, उसमें डालूंगा एक चम्मच बटर। बटर जैसे ही मेल्ट हो जाएगा, जो पनीर काट के रखा था उसे छान लिया है, पानी निकाल लेना है और उसके बाद इस तरह से टॉस कर लेना। थोड़ा सा इसमें मिर्ची पाउडर, थोड़ा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा मैं धनिया पाउडर पर्सनली डालता हूँ, उससे एक बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आ जाता है पनीर के अंदर भी एंड ऑफकोर्स ग्रेवी के अंदर भी। थोड़ी देर टॉस करने के बाद इसको ज़्यादा टॉस नहीं करना है, ओवर टॉस ना करें, नहीं तो पनीर टूट जाएगा, इस चीज़ का भी ध्यान देना। हल्के हाथों से इसको हैंडल करें। अब वो पनीर जो टॉस किया हुआ था ग्रेवी में इस तरह से ऐड कर लीजिए। अब ये तो कुल मिला के लगा लीजिए फिनिशिंग स्टेज है। अब इस पनीर थोड़ा कम हो गया है, ग्रेवी ज़्यादा हो गया है, तो करीबन ये 400 ग्राम पनीर के हिसाब से ग्रेवी थी। अब मैं स्टेज में थोड़ा सा ग्रेवी निकाल लेता हूँ, तो क्यों इसको फालतू का वेस्टेज करूँ, इसको निकाल लेते हैं तो दूसरे डिश में काम आ जाएगा। इसी ग्रेवी से मैं पनीर टिक्का मसाला भी बना सकता हूँ, चिकन टिक्का मसाला भी बना सकता हूँ, paneer butter masala तो है ही, Paneer lababdar भी बना सकता हूँ। सब एक ही खेत का मूल्य है, थोड़ा सा उन्नीस बीस कर दिया जाता है और अलग अलग नाम दिया जाता है, बाकी सब कुछ एक ही है, सेम ही है। अब डालेंगे इसमें थोड़ा सा हनी, जी हाँ, आप चाहिए तो थोड़ा शुगर भी डाल सकते हैं, नो प्रॉब्लम, बट ज़्यादा ना डालें, इस चीज़ का ध्यान दें। कुछ भी मिठास डालना हो ना तो मधुर रहना चाहिए, ज़्यादा हाई नोट में नहीं डालें तो मज़ा नहीं आएगा ग्रेवी खाते टाइम। अब साथ ही साथ थोड़ा रिचनेस के लिए क्रीम चार से पाँच टेबल स्पून, थोड़ा सा हरा धनिया, थोड़ा सा लच्छा जिंजर डाल के, अब थोड़ा सा बटर डाल के इसको फिनिश कर लेते हैं। अब इस स्टेज पे गैस की फ्लेम को कम कर लीजिए। क्रीम डालने से होता है क्या, अगर गैस की फ्लेम हाई रही तो क्रीम ऑयल छोड़ देती है, you know. तो फ्लेम को रख दिए एकदम डाउन, इसको मिक्स कर लीजिए और गर्मा गर्म सर्व कर लीजिए, है ना, है ना, एकदम आसान सा paneer butter masala बनके तैयार हो चुका है। साथ में आपको बता भी दिया इसके बहुत सारे वेरिएंट्स आप बना सकते हैं इसी ग्रेवी से। अब एक बार टेस्ट कर लेते हैं, इस स्टेज पे नमक वगैरह कम रहे तो उसको ऐड ऑन कर सकते हैं, बट अगर पहले ही नमक ज़्यादा डाल दोगे तो बैलेंस कैसे करेंगे।
अब तो तैयार हो चुका है। अब गर्मा गर्म इसको एक पोर्शन बाउल में सर्व कर लेते हैं। पोर्शन बाउल में डालने के बाद इसको गार्निश कर लेना है। ऊपर से थोड़ा सा क्रीम, थोड़ा सा रोगन ऑप्शनल है, थोड़ा हरा धनिया, थोड़ा सा जूलियन जिंजर, that's it. और paneer butter masala आप इंजॉय कर सकते हैं। लच्छा पराठा, बटर नान, कुलचा, राइस, पुलाव, जो कॉम्बिनेशन अच्छा लगे उसके साथ इस डिश को एंजॉय करें। उम्मीद है आप लोगों को ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अगर रेसिपी पसंद आए तो please like, share and subscribe करें। रेसिपी से रिलेटेड कोई कंफ्यूजन रहे तो आप मुझे Instagram पे Chef Sunil Singh के नाम से पेज है, वहाँ पे डीएम कर सकते हैं, डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। फिलहाल इस डिश को हम इंजॉय करेंगे लच्छा पराठा के साथ। बिलीव मी बहुत ही ज़बरदस्त बना था दोस्तों, तो आप भी आसानी से घर पे ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए। कैसा रहा उसको ज़रूर मेरे को बताइए। Thank you for watching.